कि मोदी जी बहुत अच्छे नेता हैं अच्छा से सब कुछ संचालन भी कर रहे हैं आप मंच से बोलते हैं कि मैं चावकिदार हूं ददेश के हर नागरिक चावकिदार हो दाते हैं मोदी जी ने अपने कारेकाल में अभी तक ना जाने कितने सारे मंच को साजा किया लेकिन एक भी ऐसा मंच बता दीजिए जिन्हों ने मोदी जी ने मंच से कभी ये कहा हो कि मेरे हिंदू भाईयू बहनों मेरे मुसलिम भाईयू बहनों एक हो जाओ ये आज तक नहीं आप आपने बिल्कुल सही कहा, यहां मुसलमानों को जैसा कि मैं अपनी बात करूँ, मैं थेटर करता हूं मुद्धिपधर्श भौपाल में, तो बीच में यहां मुझफरपुर में बाड आ गई थी, तो मैं यहां आया तो मैं एक जॉब ढूंडने के लिए गया, तो मैं जब हैं मुझफरपुर में बाड का सिलसला रहा है, तो मैं यहां आया जॉब के सिलसले में, थोड़ा मैं फैसन से भी जुड़ा हूं, तो मैं गया एक जगा जॉब करने के लिए, और मेरी बाड बड़ी-बड़ी थी, और जबकि मैं हिंदू हूं, मैं उसके यहां गया इंटर्व पर पूर की मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा, चुकि वह भी बहुत बड़े ऐसे लोग को तो बेनकाप करना चाहिए, नहीं है, अगर आपके साथ ऐसा हुआ है, हुआ है, लेकिन एक समय हम लोग राइटर, साहित्य ही करांती लाती है, लेकिन हमारा उमर नहीं, हमारे ये अनांस कर सकते हो, दी ललन टॉप मतलब आपकी खबरें पढ़ने का एक्सपीरियेंस बदलने वाली वेबसाइट, यूट्यूब और फेस्बुक पर भौकाल काटने के बाद, अब बारी है अप की, ललन टॉप एप, जो लाँच होते ही कुछ ही घंटों में बन गया थ अचा में, पाईए ललन टॉप की वीडियो सबसे पहले, पेस्बुक और यूट्यूब से भी पहले, खबरें और वीडियो का आपको मिलेगा नोटिफिकेशन, बड़ी खबर हो, या फिर हो, किस से सब आपके फेवरिट सेक्शन आपको हैं बताने, इतना ही नहीं झाल